हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत चटपटा नाश्ता। ये बहुत आसानी से बन जाएगा और बहुत जल्दी बन जाएगा। आप भी हमारी रेसिपी से ज़रूर बनाइएगा। ये हमने पोहे से बहुत अच्छे कटलेट्स बनाए हैं, आपको बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। आप अपने बच्चों को बनाकर ज़रूर खिलाइएगा। ये बरसात के मौसम में ये बहुत अच्छे लगेंगे और ये शाम के नाश्ते में भी बहुत अच्छे लगेंगे। आप भी हमारे रेसिपी से बिल्कुल सेम बनाइएगा। चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है और ये कैसे बनकर तैयार होते हैं। सबसे पहले ये हमने एक कप पोहा ले लिया है। ये हमारा बड़ा कप है, उसको हमने भर के लिया है पोहा। हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। इसके अंदर जो भी मिट्टी वगैरह होगी वो सब कुछ साफ़ हो जाएगा। जो भी इसके अंदर डस्ट होगा बिल्कुल क्लीन करना है हमें इसको। इसको हमने पानी सारा इसका निचोड़ लिया था बिल्कुल। ये हमने ड्राई कर लिए हैं पोहे पोहे को। अब हम इसके अंदर एक प्याला डालेंगे पत्ता गोभी। इसको हमने बारीक कद्दूकस कर लिया था। ये हमारी छोटे साइज़ की पत्ता गोभी है, ये हमने पूरी ली थी। ये हमने लिया है अदरक का पेस्ट, आधा कटोरी लिया है हमने, छोटी कटोरी है बिल्कुल हमारी। ये हमने छोटी चम्मच से मेजरमेंट कर रहे हैं। हमने दो चम्मच डाली है इसके अंदर पिसी हुई लाल मिर्च के, और ये हमने दो तीन कलियाँ ली हैं लहसुन की। इसको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया था। इसका हमने पेस्ट नहीं डाला है, इसको हमने चॉप करके डाला है। ये हमारी एक हरी मिर्च है, इसको हमने भी चॉप करके डाला है। ये हमारी सारी मेजरमेंट हमारी छोटी स्पून से होगी। ये हमारी काली मिर्चें हैं, आधे चम्मच लिए हमने काली मिर्चों का पाउडर। ये हमारी एक चम्मच हल्दी का डाला है इसके अंदर हमने, और एक ही चम्मच डालेंगे हम इसके अंदर चाट मसाले का पाउडर। और ये हमने एक बड़ा छोटा साइज़ का हमारा ये प्याज था, इसको हमने बारीक चॉप करके डालिया डाला है इसके अंदर। एक चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे नमक का। आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी नमक को डाल सकते हैं। ये सारी मेजरमेंट हमारी छोटी चम्मच से हो रही है, तो ध्यान रखिएगा मेजरमेंट का बिल्कुल। ये हमारी दो चम्मच डाली हमने इसके अंदर शेजवान चटनी, और थोड़ी सी डालेंगे हम इसके अंदर हींग। इससे हमारी गैस नहीं बनेगी हींग डालेंगे तो। देखिए हमने थोड़ी सी ही डाली है इसके अंदर हींग। और एक कप डालेंगे हम इसके अंदर बेसन। हमें बाद में ज़रूरत पड़ेगी, हम इसके अंदर बाद में भी ऐड कर सकते हैं। हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है और इसके अंदर पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना। ये हमारे प्याज में भी मॉइस्चर होता है और हमारी पत्ता गोभी में भी मॉइस्चर है और हमारे पोहे में भी मॉइस्चर है। हम थोड़ा थोड़ा करके बेसन डालेंगे, इसको अच्छे से बाइंड करेंगे, एक साथ इसको मिला देना है।
ये बिना पानी के भी बहुत अच्छा गुन जाएगा। देखिए हमारा बहुत अच्छा बैटर बनकर तैयार हो गया है। इसके हम अब बिल्कुल कबाब के जैसे बनाएँगे। आप इसकी शेप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हम इसकी कटलेट्स की शेप देंगे, हम इनको गोल शेप देंगे। ये गोल शेप में ही अच्छे लगेंगे। देखिए कितनी अच्छी शेप बन, बनी है हमारी। ये हमने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था। सभी हम एक ही शेप के बनाएँगे बिल्कुल। देखिए हमारा दूसरा ही बनकर रेडी हो गया है। ये हमारे सारे बनकर रेडी हो गए हैं। ये देखिए हमारे थोड़े से पोहे में कितने सारे बन गए थे। और ये हमने दो चम्मच लिया है कॉर्नफ्लोर। इससे बहुत करारे करारे बनेंगे। इसमें हम पानी डाल के इसका अच्छे से पेस्ट सा बना लेंगे। पतला करना है इसे थोड़ा सा। देखिए हमारा बिल्कुल बन गया है। अब हम लेंगे तिल। ये तिल लगाने से बहुत अच्छे लगते हैं और इससे बिल्कुल टेस्ट भी थोड़ा चेंज हो जाता है इससे। अब हम ये कटलेट सबसे पहले कॉर्नफ्लोर में डिप करेंगे। इसको अच्छे से डिप कर लेंगे। देखिए, इसी तरह से आपको भी करना है। और अब हम इसको रखेंगे तिल के ऊपर। इसको अच्छे से हम तिल से कवर कर देंगे। देखिए, कितना अच्छे लग रहे हैं ये। देखिए, ये हमने तीन का, जो हमारी तीन कटलेट्स थे लास्ट के, ये हमने काले तिल में डिप करे थे, ये इसलिए थोड़े से ब्लैक लग रहे हैं। ये ब्लैक तिल वाले भी अच्छे लगते हैं, इनको हम अब फ्राई करेंगे। हमने तेल को पहले ही गर्म करके रख लिया था। अब हम इसके अंदर एक एक करके कटलेट्स डालेंगे। ध्यान से करिएगा इसको फ्राई। इसी तरह से हम अपने सारे कटलेट्स को फ्राई कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे ब्राउन हुए हैं ये। हमें ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर नहीं लेना है इनका, लाइट गोल्डन कलर लेंगे इसका, वो उस, इसी में बहुत अच्छे लगेंगे ये। ये दो दो तीन तीन मिनट बाद आप इसको पलट कर देख सकते हैं कि नीचे से हमारे सिके या नहीं सिके। देखिए हमारे अच्छे से नीचे से ब्राउन हो चुके हैं। हम दूसरी साइड से अब इसको फ्राई करेंगे।
देखिए, अब हमारे दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। देखिए, अब हम इसको सबको निकाल लेंगे। ये देखिए, देखने में भी कितने टेस्टी लग रहे हैं। ये खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। ये हम सबको निकाल लेंगे। देखिए, कितने अच्छे बने हैं ये। कोई कह भी नहीं सकता ये हमने पोहे के बनाए हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। हमने सारी फ्राई कर लिए। अब जो हमारे बाकी के बचे थे, अब हम इसमें और फ्राई करेंगे। देखिए, अब हमने इनको निकाल लिया है। अब हम इनके बाकी के फ्राई करेंगे जो हमारे बाकी के बचे हुए थे। ये हमारे ब्लैक तिल वाले जो बचे हुए हैं। ये काले तिल वाले भी बहुत अच्छे लगते हैं, आप इनको भी ट्राई करिएगा। इनको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए, हमारी एक साइड से बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। देखिए, हमारे बिल्कुल ये फ्राई हो चुके हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारे बिल्कुल अच्छे से करारे करारे बनकर तैयार हो गए हैं। तो देखा आपने एक कप पोहे में हमारे कितना मज़ेदार से हमारे कटलेट्स बनकर तैयार हो गए हैं। ये शाम के नाश्ते के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, अपने बच्चों को ज़रूर खिलाइएगा बनाकर। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करके अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूल भूलिए बिल्कुल मत और बेल आइकन के बटन को प्रेस करिएगा, उससे हमारी नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। अब हम चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप कमेंट में बताते रहिएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किसके ऊपर चाहिए, आपको क्या बनवाना है हमसे, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब हम चलते हैं, लेकर आएंगे आपके लिए फिर एक नई और सिंपल सी रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।